तो आज है Whistleblower's Day यह क्या होता है Whistleblower? इसका मज़लब का सीटी बैजाना यह नहीं देखी कई बार आप जिस संस्था में काम करते हैं और्गिनाईजिशन में काम करते हैं सरकारी डिपार्टमेंट केर सरकारी डिपार्टमेंट में काम करते हैं कई बार वहाँ बहुत कुछ गलत होता रहता है corruption हो सकता है, कुछ fraud हो सकता है ऐसा कुछ भी हो सकता है और आप ये information अपने से किसी senior आदमी को सरकार को या ऐसी किसी जांच agency को देते हैं तो आपको whistleblower कहा जाता है देखिए, यहाँ पर कहीं न कहीं हो सकता है आपके उपर भी खत्रे आ जाएं तो whistleblowers को हर देश में protection मिलता है भारत में भी whistleblowers policy के बारे में बहुत time से चर्चा चल रही है एक बहुती famous case हुआ था अगर आपने सुना हो Enron, Enron करके एक बहुत बढ़ी fraud company थी अमेरिका की तो Arthur Anderson उसका CA था तो उसमें एक बंदी थी Arthur Anderson में उसने whistleblower का नाम famous किया था उन्होंने बता दिया था देखिए Enron में बहुत गलत हो रहा है Arthur Anderson उनका help कर रहा है तो आज देता तो मैंने सुझस पर वीडियो बना दू मिलेंगे अगली वीडियो